नमस्कार, मेरा नाम है श्रुति झा और आप देख रहे हैं WeJan. पिछले दो साल से कोरोना की मार हम सब झेल रहे हैं। कोरोना काल में कई लोगों ने अपनों को खोया, कई लोग बेरोजगार हुए तो कई लोगों ने खुद की ही जान ले ली। कई जगह नदियों में लाशें बह रही थी तो कहीं ऑक्सीजन की कमी से लोग तड़प तड़प कर मर रहे थे। लेकिन क्या आपको पता है कि कितने लोगों ने कर्ज और बेरोजगारी से विवश होकर आत्महत्या की? राज्यसभा में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने राष्ट्र अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एनसीआरबी के आंकड़ों के हवाले से बताया है कि कोविड-19 महामारी के दौरान साल 2020 में बेरोजगारों के बीच आत्महत्या की संख्या सबसे अधिक थी और पिछले कुछ सालों में पहली बार यह आंकड़ा 3000 के पार हुआ है। जी हाँ, साल 2019 में आत्महत्या करने वाले कुल लोगों की संख्या 1.39 लाख थी, जबकि साल 2020 में इनकी संख्या बढ़कर 1.53 लाख हो गई है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक यह भी कहा गया कि 2018 और 2020 के बीच दिवालियापन यानी BANKCRUPT और कर्ज लेने के आत्महत्या से सोलह लोगों की मृत्यु हुई है। यानी 2018 में यह संख्या 4,970 थी और 2019 में 5,908, जबकि यह संख्या बढ़कर 2020 में 5,213 हो गई। एनसीआरबी के आंकड़ों के मुताबिक 2020 में बेरोजगारी के कारण सबसे अधिक आत्महत्याएं कर्नाटक में हुई हैं, जहां बेरोजगारी से 720 लोगों ने आत्महत्याएं कर ली। उसके बाद महाराष्ट्र, जहां 625 लोगों ने आत्महत्याएं की। उसके बाद तमिलनाडु 336 लोगों ने और असम में 234 और उत्तर प्रदेश में 227 लोगों ने आत्महत्या की। अगर आत्महत्या की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले नंबर पर महाराष्ट्र है, जहां हर साल सबसे अधिक किसान आत्महत्या करते हैं। इसके बाद कर्नाटक दूसरे नंबर पर है, जहां 1025 किसान ने 2020 में आत्महत्या की। तीसरे नंबर पर तेलंगाना, जहां 947 किसानों ने 2020 में आत्महत्या की। आंध्र प्रदेश में सात सौ बिरासी किसान और तमिलनाडु में 524 किसानों ने आत्महत्या की। आपको बता दें, केंद्र भाजपा के नेतृत्व में साल 2014 से लेकर साल 2020 के दौरान 18,772 बेरोजगार लोगों ने आत्महत्या की, यानी हर प्रतिवर्ष औसतन कहें तो 2,681 मौत दर्ज की गई। फिर सरकार से ये सवाल भी करना जरूरी है, कितने लोगों ने जो आत्महत्या की है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, क्योंकि सरकार तो यही कहती है कि लोगों को रोजगार मिल रहा है, किसानों की आय दोगुनी हो रही है, फिर बेरोजगारी इतनी बढ़ क्यों गई, इतने किसान आत्महत्या क्यों कर रहे हैं? ये सवाल का जवाब जरूर मिलना चाहिए। नमस्कार।
ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें WeJan को।